जय श्री कृष्णा दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आजकल ऐसी लाइफ स्टाइल हो गई है हमारी, ऐसा कुछ जीवन हो गया है कि समस्याएं हर घर में, प्रत्येक घर में समस्याएं ही समस्याएं हैं। हम जिंदगी को अच्छी तरीके से जीने की कोशिश करने लगते हैं, प्रयत्न हमारा सफल होने ही लगता है और कुछ ना कुछ समस्या हमारे सामने आ जाती है। जैसे कहीं हमारे परिवार का कोई सदस्य बहुत ज़्यादा बीमार रहता है, कहीं लक्ष्मी की कमी है, कहीं हमारे बच्चों को अच्छी नौकरी नहीं मिल पा रही और हमारा कारोबार अच्छा नहीं चल रहा, हमारे बच्चे यदि पढ़ाई में कमज़ोर हैं, कुछ ना कुछ कारण जिससे हम हमेशा तनाव में रहने लगते हैं, अवसाद की स्थिति आ जाती है। ऐसे में हम क्या करें? आज मैं आपको इन सभी समस्याओं से मुक्ति दिलाने के लिए एक छोटा सा उपाय बता रही हूँ। इस उपाय में ज़्यादा कुछ भी नहीं करना, लेकिन इसके फायदे बहुत ज़्यादा हैं। आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक अवश्य देखें। साथ ही अच्छा लगे तो लाइक करें। मेरे चैनल पे यदि आप नए हैं, मेरी आवाज़ को आप पहली बार सुन रहे हैं, मेरे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं, तो अवश्य सब्सक्राइब करें। साथ ही अच्छा लगे और आप इस प्रयोग को करके देखें, आपको फ़ायदा हो, आपका कोई रिलेटिव परेशानी में हो, आपका कोई फ्रेंड परेशानी में हो, तो आप इसे अवश्य इस वीडियो को शेयर करें। क्योंकि कहते हैं ना कि हम यदि किसी का अच्छा करते हैं तो हमारा भी अच्छा ज़रूर होता है। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हमारे लिए वो दुआएं असर करती हैं। अब आपको मैं इस उपाय के बारे में बताने जा रही हूँ। ये तुलसी से किया जाने वाला उपाय है। हिंदू धर्म में तुलसी का बहुत महत्व होता है। ऐसी मान्यता है कि तुलसी माँ लक्ष्मी का ही रूप होती है। हर हिंदू घर में आपको तुलसी का पौधा अवश्य मिल जाएगा। तुलसी का पौधा पूजनीय होता है। कहते हैं कि सिर्फ नियमित रूप से यदि तुलसी जी की पूजन करने और उसमें जल समर्पित करने से ही व्यक्ति पर माँ लक्ष्मी की कृपा बरसने लगती है। साथ ही समस्त दुखों का नाश होता है और मृत्यु के बाद भी व्यक्ति को सद्गति प्राप्त होती है। यदि आपके घर में तुलसी का पौधा है तो आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। नियमित रूप से तुलसी की पूजन करने से और देखभाल करने से घर में सुख समृद्धि और खुशहाली आती है। क्या आप जानते हैं, तुलसी की तरह ही उसके पानी के भी अनेक फायदे होते हैं। तुलसी के पत्ते डालकर बनाया गया पानी काफी पवित्र माना जाता है।
कहते हैं कि अगर तुलसी के पानी का उपाय कर लिया जाए तो माता लक्ष्मी हमेशा उस घर में प्रसन्न रहकर विद्यमान रहती हैं, हमेशा उपस्थित रहती हैं, उस घर में विराजमान हो जाती हैं और घर में खुशहाली का आगमन होता है। आइए जानते हैं तुलसी के पानी से जुड़े हुए कुछ विशेष उपाय जिन्हें करने से माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। साथ ही नौकरी और बिजनेस में तरक्की मिलती है, बीमारियों से मुक्ति मिलती है। यह तो सभी जानते हैं कि भगवान श्री कृष्ण को, श्री हरि को तुलसी अत्यंत प्रिय होती है। इसलिए कहा जाता है कि कान्हा जी को यदि आप सुबह आपके यहाँ लड्डू गोपाल हैं और आप स्नान कराते हैं, तुलसी के जल से आप स्नान करवाएं तो वह बहुत प्रसन्न रहते हैं और भक्तों पर अपनी कृपा बरसाते हैं। अगर आप भी भगवान श्री कृष्ण की कृपा पाना चाहते हैं तो उन्हें तुलसी के पानी से स्नान जरूर कराएं। इतना ही नहीं, अगहन मास में श्री कृष्ण की पूजा का विशेष महत्व होता है, इसलिए इस माह में तुलसी के पानी से लड्डू गोपाल को स्नान कराना विशेष फलदायी होता है। आप जो स्नान का जल आपने तैयार किया है भगवान का, श्री कृष्ण का, लड्डू गोपाल का, आप उसमें एक तुलसी दल डाल लें और उससे स्नान कराएं। आप देखेंगे कि इतना करने भर से, सिर्फ तुलसी दल के जल से स्नान कराने से ही आपके घर में कैसे सकारात्मक ऊर्जा आने लगती है। आपके घर में माँ लक्ष्मी का प्रवेश बढ़ जाता है, नए नए रास्ते खुल जाते हैं लक्ष्मी प्राप्ति के लिए। आप अवश्य ऐसा करें। जब भी लड्डू गोपाल को स्नान कराएं सुबह के समय, आप एक तुलसी दल अवश्य डाल लें। साथ ही दोस्तों, यदि आपके घर में कोई लंबी बीमारी से परेशान है, परिवार का कोई सदस्य लंबी बीमार समय से बीमार चल रहा है, तो उस पर आप तुलसी के पानी का छिड़काव करें। ऐसा आप सुबह शाम पूजन के बाद एक हफ्ते तक लगातार करके देखें। ऐसा करने से शरीर में घुसी हुई असाध्य बीमारियां अपना असर खोने लगती हैं और व्यक्ति धीरे धीरे ठीक होने लगता है। आप कभी सोच भी नहीं सकते हैं कि बिना कुछ दवाई खाए हुए आप सिर्फ जल छिड़कने से ही आपको इतना फायदा होगा कि आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे। और यदि आप ऐसा भी कर सकते हैं, आप छिड़काव तो करें ही, साथ में उस तुलसी दल के जो जल आपने बनाया है उसे भी आप जब भी उस बीमार व्यक्ति को जल पीने के लिए दें तो उसमें तुलसी दल वाला जल डाल दें थोड़ा सा, या एक जो उसके पीने का पानी है उसमें ही डाल दें। यदि आपका पूरा परिवार इस तुलसी दल डले हुए जल को पीता है तो आपके घर में कभी भी कोई बीमारी प्रवेश नहीं करेगी। यदि कर भी जाती है तो वह जल्दी ठीक हो जाएगी, ज़्यादा परेशानी नहीं होगी।
दोस्तों, यदि आप बहुत मेहनत कर रहे हैं, लगातार मेहनत के बाद भी आपको नौकरी नहीं मिल पा रही है, यदि आप कोई कारोबार करते हैं, बिजनेस करते हैं, उसमें तरक्की नहीं मिल पा रही है, तो आप परेशान मत होइए। आपको मैं छोटा सा उपाय बताती हूँ। आप तुलसी के पत्तों को, तुलसी दल आप तुलसा जी में से निकाल लें तो तोड़ लें। कभी भी तुलसी दल आप तोड़ें तो ये विशेष ध्यान रखें कि आप तुलसी जी से विनती करें, तुलसी जी के पौधे से विनती करें कि हम तुलसी दल आपसे ले रहे हैं, इसे आज्ञा मानना कहते हैं कि हम उनसे निवेदन करके उनकी आज्ञा लेते हैं कि हम आपके तुलसी दल तोड़ रहे हैं, तोड़ना चाहते, लेना चाहते हैं, हमें ये कार्य करना है, हम ले लें क्या। उसके बाद आप हाथ जोड़ के विनती करें, फिर तुलसी दल दें। यह बहुत विशेष क्रिया होती है जो करना ही चाहिए आपको। यदि आप चाहते हैं कि आपके परिवार में सुख शांति हो तो आपको ये कार्य अवश्य करना चाहिए, क्योंकि तुलसी कोई पौधा नहीं होता। तुलसी साक्षात लक्ष्मी जी का रूप होती है, हरिप्रिया होती है, इसलिए उसे कभी भी पौधा मानकर अपने घर में नहीं रखना चाहिए। मानना चाहिए कि हमारे घर में साक्षात भगवान विराजमान हैं। आप तुलसी दल ले लें और तीन दिन तक पानी में भिगो कर रखें। इसके बाद आप इस पानी का छिड़काव सुबह शाम पूजन के बाद अपने कारोबार के स्थल पर करें। इससे आपके कारोबार में नित नई प्रगति होने लगेगी। यदि आप जॉब में हैं और वहाँ कुछ परेशानी चल रही है तो आप छोटी सी कुछ ऐसी डिब्बी में या शीशी में भर के ले जा सकते हैं। आप जहाँ बैठते हैं वहाँ हल्का सा छिड़काव कर दें। आप एक दो बूंद का आप अपने पर्स में रख के ले जा सकते हैं। करें, देखना आपके जो तरक्की के रास्ते हैं वह स्वयं तक खुलते चले जाएंगे और आपके जीवन में एक अच्छा सकारात्मक बदलाव होगा। अब मैं आपको वह उपाय बताने जा रही हूँ जिसे यदि आप कर लेते हैं तो आपके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव होगा, एक चमत्कारी परिवर्तन। आपको ये उपाय करने में कुछ विशेष नहीं करना रहेगा, किंतु बहुत ही अच्छा प्रभाव दिखने लगेगा। नकारात्मक शक्तियां आपके घर से भाग जाएंगी और सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश आपके घर में होने लगेगा। ये बहुत एक विशेष उपाय है, अचूक उपाय। आप इसे अवश्य करें। आप तुलसी पत्रों को पानी में डालकर रात भर भीगने छोड़ दें और सुबह शाम पूजन के बाद पूरे घर में, घर का कोई भी कोना इस छिड़काव से नहीं रहे और तुलसी दल का छिड़काव करें और खासकर अपने मुख्य दरवाजे पर, दहरी पर अवश्य करें। इस तुलसी दल के सिर्फ छिड़काव से, ऐसा करने से आपके जीवन में एक अभूतपूर्व परिवर्तन होगा, चमत्कारी परिवर्तन। आप करें, विश्वास कर कर, श्रद्धा करके। आप यदि श्रद्धा और विश्वास से कार्य करेंगे, आप देखना आपके जीवन में कैसे जल्दी ही बदलाव शुरू हो जाएंगे। आप करें, साथ ही विश्वास रखें आप पर और आपके पूरे परिवार पर माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहे। ॐ नमः शिवाय।